Indicator diagrams क्या होता है? एक कोई भी चीज़ जो कुछ इंडिकेट कर जाए, हमारे केस में ऐसा डायग्राम जो हमारे प्रोसेस के बारे में कुछ इंडिकेशन कर दे, हमें बता दे अच्छा ये वाला प्रोसेस है। तो अब कुछ प्रोसेसेस होते हैं उनको देख लेते हैं। मान लो हमारे पास स्टार्टिंग स्टेट यहाँ पे होती है। अब अगर मैं इस तरीके से मूव करता हूँ, है ना, इस दिशा में या इधर जा सकता हूँ, ये होता है हमारे पास आइसोबैरिक। आइसोबैरिक मतलब प्रेशर की वैल्यू देखो यहाँ पर कांस्टेंट है। अगर वॉल्यूम बढ़ रहा है तो इसका मतलब हमारे पास एक्सपेंशन हो रहा है, अगर वॉल्यूम कम हो रहा है तो हम बोलेंगे कंप्रेशन हो रहा है। और यहाँ पे आप फर्स्ट लॉ की इक्वेशन लगाओगे, या फिर आप ऐसे देख सकते हो भाई यहाँ से इसको इस तरफ जाएगा तो हमारे पास यहाँ पे आइसोथर्म तो ऐसे होते हैं, इस तरफ हमारे पास टेम्परेचर बढ़ रहा होता है, है ना, तो इधर टेम्परेचर बढ़ता है तो आप इसको हीटिंग बोल सकते हो, इस तरफ आएगा तो वो कूलिंग हो जाती है। ठीक, आइसोकोरिक में देखो हमारे पास आइसोकोरिक यानी वॉल्यूम कांस्टेंट, या तो ऊपर जा सकते हो या नीचे जा सकते हो, क्योंकि तभी यहाँ पे वॉल्यूम की वैल्यू कांस्टेंट आएगी। ऊपर जाओगे टेम्परेचर बढ़ेगा, ये आइसोकोरिक हीटिंग हो जाती है। यहाँ पे एक्सपेंशन बोल ही नहीं सकते हम क्योंकि वॉल्यूम तो कांस्टेंट है। नीचे आओगे तो भाई उसको हम बोल देते हैं कूलिंग हो गई। फिर आता है हमारे पास आइसोथर्मल। आइसोथर्मल कुछ इस तरीके से आ जाएगा, P V raise to power, बस P V is equal to constant. ठीक, आइसोथर्मल एक्सपेंशन इस तरफ होगा, आइसोथर्मल कंप्रेशन इस तरफ होगा। इसमें हम हीटिंग कूलिंग बोलते नहीं है, क्यों नहीं बोलते? क्योंकि टेम्परेचर ही चेंज नहीं होता, तो आप ये तो बोल नहीं सकते गर्म कर रहे हैं उसको, हम हीट देते हैं लेकिन टेम्परेचर तो चेंज ही नहीं होता उसका। ठीक भाई, फिर आता है हमारे पास एडियाबेटिक। एडियाबेटिक का ग्राफ थोड़ा स्टीप होता है, जैसे यहाँ पे इसका स्लोप कम था, इस वाले का स्लोप ज़्यादा है, यहाँ पे आइसोथर्मल का स्लोप कम था, यहाँ पे इसका स्लोप ज़्यादा है, ये हो जाता है हमारे पास एडियाबेटिक। अब इसमें देखो यहाँ पर हमारे पास इनिशियली हम यहाँ थे, फाइनली यहाँ गए, तो वॉल्यूम एक्सपैंड हो रही है, तो इसको बोलेंगे एडियाबेटिक एक्सपेंशन। यहाँ से इस तरफ जा रहे हैं तो इसको हम क्या बोल देंगे भाई, ये है हमारे पास adiabatic compression. An ideal gas is compressed to half its initial volume by means of several processes. Which of the process results in maximum work done on the gas? तो अब देखो ये बहुत ही अच्छा सवाल है, पहले वीडियो को पॉज करो, इसको सॉल्व करने की कोशिश करो। इसका करेक्ट आंसर है डी। कैसे आया सॉल्व करते हैं। देखो हमारे पास कुछ इनिशियल पोजीशन थी इस तरीके से, उस वक्त इसकी कुछ वॉल्यूम होगी लेट से यहाँ पर वी, वहाँ से हम आ जाते हैं कि भाई हमें हाफ वॉल्यूम पे जाना है, यहाँ पे कहीं होगा मेरे पास we by two इस तरीके से। तो हमारे पास फाइनली जो पोजीशन आने वाली है वो इसी लाइन पे कहीं पहुँचेंगे। ठीक, प्रोसेस कौन से हमारे पास? Isobaric, isochoric, isothermal, adiabatic. Isochoric का मतलब क्या होता है? Volume constant. Volume constant में आप वॉल्यूम चेंज करके बता दो कैसे, तो ये तो ऑप्शन ही एब्सर्ड है, ये तो हो ही नहीं सकता। फिर आती है बात आइसोबैरिक की। तो आइसोबैरिक में हमारे पास प्रेशर कांस्टेंट रहता है। ये हो गया मेरे पास आइसोबैरिक, मैं येलो कलर से बना देता हूँ, दिस इज आइसोबैरिक।
ठीक, फिर आ जाएगा हमारे पास एक आइसोथर्मल। आइसोथर्मल कुछ इस तरीके का होता है, दिस विल बी आइसोथर्मल। और फिर हमारे पास होता है एक एडियाबेटिक। अब एडियाबेटिक आइसोथर्मल से स्टीप होता है, तो वो कैसे होएगा? वो स्टीप ऐसे ही हो सकता है, है ना। अगर आप ऐसे बनाओगे तो वो स्टीप नहीं होगा, है ना। उस केस में ये वाला ज़्यादा स्टीप है, स्टीप मतलब ज़्यादा टेढ़ा टेढ़ा समझ सकते हो। तो हमारे पास एडियाबेटिक का ग्राफ कुछ इस तरीके से जाएगा, दिस विल बी एडियाबेटिक। अब बताओ वर्क डन किस में ज़्यादा है? देखो वर्क डन होता है एरिया ऑफ पीवी, क्योंकि यहाँ पे कंप्रेशन हो रहा है तो वर्क डन नेगेटिव होगा, है ना। कंप्रेशन, इसका मतलब work done is equal to negative. Work done is negative, इसका मतलब work is on the gas, है ना, work is done on the gas. ठीक, तो हमसे ये तो पूछा है which is the maximum work done on the gas, तो किसमें ज़्यादा होगा? जिसका भाई एरिया ज़्यादा उसमें ज़्यादा वर्क डन किया गया होगा। एडियाबेटिक का एरिया ज़्यादा है तो वही बन जाता है हमारा correct answer. Thermodynamic processes are indicated in the following diagram. Match the column. Video को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ए। सॉल्व करते हैं कैसे? देखो यहाँ पर प्रोसेस वन कौन सा है देख लेते हैं भाई। प्रोसेस वन हमारे पास ये वाला है। प्रोसेस वन, इसमें हमारे पास वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो process one will be isochoric. Process one हो जाएगा हमारे पास आइसोकोरिक सी के बराबर। तो हमारे पास पी सी से लिंक्ड है, पी सी से इसमें लिंक्ड हो रहा है, इसमें लिंक हो रहा है हमारे पास, यानी सी और डी तो हो ही नहीं सकते, इनको एलिमिनेट कर दो, ये तो हो ही नहीं सकते। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास क्यू, क्यू से पता चल जाएगा। प्रोसेस टू कौन सा है? प्रोसेस टू ये वाला है। देखो ये एडियाबेटिक है क्योंकि ये आइसोथर्मल है, ये ए, हमारा आइसोबैरिक है, तो हमारा प्रोसेस टू इज़ एडियाबेटिक, यहाँ से ये जा रहा है इस तरीके से। ऑल राइट, तो हमारे पास क्यू का ए, देखो ये ए में ही आ रहा है, तो हमारे पास ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये वाला भी अब नहीं हो सकता। फिर भी बाकी मैच कर लेते हैं, देखने के लिए बचा तो कुछ है नहीं। प्रोसेस थ्री कौन सा है? प्रोसेस थ्री देखो इसमें टेम्परेचर, ये आइसोथर्म्स बना रखे हैं इनने। थर्ड वाला हमारे पास कौन सा आ जाता है? थर्ड इज आइसोथर्मल। और फिर बचा हुआ जो हमारे पास फोर्थ है वो आइसोबैरिक है, तो फोर्थ वाला यहाँ पर आ जाएगा आइसोबैरिक इस तरीके से। तो हमारे पास देखो इस तरीके से डी एंड बी सारे के सारे यहाँ पे सही हो रहे हैं, A is our correct answer.
A sample of gas expands from volume V1 to V2. The amount of work done by the gas is greatest when the expansion is. Again बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, हमारे पास वॉल्यूम वी वन से वी टू तक एक्सपेंशन हो रहा है, ठीक है। तो मान लो यहाँ पे कोई इनिशियल इस तरीके से मैं स्टेट मान लेता हूँ, यहाँ से एक्सपेंशन हो रहा है। हमारे पास दो तीन तरीके के एक्सपेंशन हो सकते हैं। पहला तरीका तो ये हो गया, देखो आ, मेरे पास वॉल्यूम वन ये था, वॉल्यूम टू यहाँ कहीं पर है, ये हो गया हमारे पास आइसोबैरिक, आइसोबैरिक। फिर उसके बाद आता है हमारे पास आइसोथर्मल, इस तरीके से, दिस विल बी आइसोथर्मल। और उसके बाद आ जाता है हमारे पास एडियाबेटिक और नीचे की तरफ एडियाबेटिक। बताओ उनमें से किस में सबसे ज़्यादा work done by the gas. Work done by the gas क्या होता है? वर्क होता है हमारे पास एरिया के बराबर। किसका एरिया ज़्यादा है? देखो एक एरिया एडियाबेटिक ने इतना वर्क किया होगा, आइसोथर्मल ने इतना वर्क किया होगा, आइसोबैरिक ने इतना वर्क कर दिया होगा। यहाँ पर हमें पता चल जाता है हमारे पास isobaric will be our correct answer. अब कई बार मन में डाउट आता है यार सेम वॉल्यूम में हमारे पास एक्सपेंशन हो रहा है, अलग अलग वर्क कैसे आ सकता है? तो देखो हमारे पास हो क्या है, Q is equal to क्या होता है, Q is equal to W plus delta U, इस तरीके से। वर्क की वैल्यू अलग अलग आ रही है, इंटरनल एनर्जी पे अलग अलग हो रही है, तो हो सकता है कोई और उसको हीट दे रहा हो। जैसे आइसोबैरिक अगर हमारे पास प्रोसेस होता है तो उसमें किसी ने हीट दी होगी तभी वो कहीं से ज़्यादा वर्क कर रहा है, ऐसे हवा में से तो वर्क आ नहीं जाएगा, किसी ना किसी ने तो एनर्जी दी होगी। खैर वो सब चीज़ें हमें कंसिडर नहीं करनी है, हमें हमारा आंसर मिल गया यहाँ पर option B, B is correct answer. ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा है, एक छोटा सा पार्ट है प्यारे से सुंदर से कलरफुल से क्रैश कोर्स का, जिसमें हमने इलेवंथ और ट्वेल्थ के सारे कॉन्सेप्ट्स को कवर किया है, बहुत सारे पी वाई क्यूज़ को सॉल्व करे हैं विद कलरफुल ग्राफिक्स, ताकि आपको एकदम अच्छे से विजुअलाइजेशन हो जाए। और साथ में आप पीडीएफ भी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो ताकि आप लास्ट मिनट में नोट से रिविजन कर पाओ। Link is in the description. आ जाओ, स्ट्रक्चर तरीके से पूरी फिजिक्स को कर लेते हैं इलेवन और ट्वेल्थ की। मैं मिलूंगा आपसे फुल कोर्स में।